Hello guys and welcome to how to make anime class two. आज की इस क्लास के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं कि किस तरह हम अपने ANIME क्रिएट करने के लिए उसके लिए कैरेक्टर्स को ड्रॉ कर सकते हैं और साथ ही साथ किस तरह हमने STORYBOARDING करनी है। इससे पहले क्लास वन के अंदर हम लोगों ने सीखा था कि किस तरह हम लोग अपने ANIME के लिए एक परफेक्ट स्टोरी क्रिएट कर सकते हैं, किस तरह स्क्रिप्ट राइटिंग कर सकते हैं और एंड में हमने सीखा था कि किस तरह अच्छी तरह से रेफरेंस रखा जाता है। आज की क्लास के अंदर हम लोगों ने दो काम सीखने हैं, पहला है STORYBOARD और दूसरा है कैरेक्टर DRAWING। शुरू करते हैं कैरेक्टर DRAWING से। बेसिकली जो भी तुमने स्टोरी लिखी है या जो भी तुमने ANIME के लिए एक स्क्रिप्ट लिखी है उसके अंदर डेफिनेटली कुछ ना कुछ कैरेक्टर्स होते ही हैं। उन्हीं कैरेक्टर्स को तुमने पेपर के ऊपर ड्रॉ करना है। यहाँ पर मैं एक टिप दे रहा हूँ कि तुमने उन कैरेक्टर्स को पेपर के ऊपर ड्रॉ करना है। पेपर के ऊपर ड्रॉ करना थोड़ा हार्ड होता है, लेकिन इससे फ़ायदा ये होता है कि तुम्हारे हाथ के ऊपर वो कैरेक्टर बैठ जाता है और उसको बार-बार रीड्रॉ करने में तुम्हें आसानी होती है। इस वक्त तुम्हारी स्क्रीन के ऊपर कुछ एग्जाम्पल्स शो हो रही होंगी किस तरह मैंने अपनी स्टोरी के लिए कुछ कैरेक्टर्स को ड्रॉ किया है। कैरेक्टर DRAWING में हमें अपने कैरेक्टर के डिफरेंट पोजेज बनाने होते हैं। हमें डिसाइड करना होता है कि वो दिखता कैसा है, उसकी आंखें किस तरह की हैं, बाल किस तरह के, उसने पहना क्या हुआ है। साथ ही साथ हम लोग ये भी डिसाइड करते हैं कि उसके बाल किस रंग के हैं, उसकी आंखें किस रंग की हैं, वो किस रंग का है, उसने किस रंग के कपड़े पहने हैं, उसकी पर्सनैलिटी कैसी है और साथ ही साथ हम उसके साथ एक नोट भी लिखते हैं कि वो किस तरह का कैरेक्टर है, वो विलन साइड पे है, हीरो साइड पे है, कहाँ पर है और किस कहाँ पर स्टैंड करता है। इस वक्त तुम्हारी स्क्रीन के ऊपर कुछ एग्जाम्पल्स शो हो रही होंगी कि किस तरह तुमने अपने कैरेक्टर्स को ड्रॉ करना है। सेम इसी तरह तुमने भी अपने कैरेक्टर्स को ड्रॉ करना है डिफरेंट पोजेज में, डिफरेंट एंगल्स में, डिफरेंट जगह से, ताकि तुम बार-बार उन्हें जब ड्रॉ करो एनिमेशन बनाते वक्त या फिर मांगा बनाते वक्त तो तुम्हें मुश्किल ना हो। यहाँ पर उस कैरेक्टर की सारी डिटेल्स भी एक साइड पर लिख देना, इससे आगे जाके तुम्हें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर तुम्हारी ड्राइंग स्किल्स इतनी अच्छी नहीं है कि तुम इजीली अपने कैरेक्टर को ड्रॉ कर सको तो तुम्हें पहले अपनी ड्राइंग स्किल्स को बेहतर बनाना होगा, क्योंकि विदाउट ड्राइंग स्किल्स तुम ना ही तो मांगा बना सकते हो, ना ही एनिमेशन बना सकते हो, ना ही ANIME बना सकते हो। ड्राइंग स्किल्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर तुम्हारे पास अच्छी ड्राइंग स्किल्स नहीं है तो मैं तुम्हें रिकमेंड करूँगा कि यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे फ्री कोर्सेज मौजूद हैं जिनसे तुम ड्राइंग करना सीख सकते हो। तुम पहले वहाँ पर जाओ और अपनी अच्छी ड्राइंग करना सीखो ताकि तुम अच्छे तरह से ANIME कैरेक्टर्स को ड्रॉ कर सको, बैकग्राउंड्स को ड्रॉ कर सको, ताकि आगे जाके तुम्हें आसानी हो। और अगर तुम लोग चाहते हो कि इस टॉपिक के ऊपर मैं अलग से एक क्लास लेके आऊँ तो डेफिनेटली comment में बता देना। अब बढ़ते हैं अगले पार्ट की तरफ। अगला पार्ट है STORYBOARDS। STORYBOARDS बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। इनफैक्ट ये इतने इंपॉर्टेंट होते हैं कि हमारी जितनी भी एनिमेशन होती है वो इसके ऊपर डिपेंड कर रही होती है। STORYBOARDS किस तरह बनाए जाते हैं वो तुम्हारी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहे होंगे। ये मेरे बनाए हुए कुछ STORYBOARDS हैं जो कि तुम अपनी कहानी को सामने रख के उनकी ड्राइंग्स बनाते हो। STORYBOARDS में तुम्हें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी होती, तुम काफ़ी रफ ड्राइंग कर सकते हो, रफ स्केचेस बना सकते हो। इससे तुम्हारी अच्छी खासी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और किस तरह से कौन सा एंगल ड्रॉ करना है, कौन सा सीन कहाँ पर ड्रॉ करना है, किस तरह से वॉइस इफेक्ट डालने हैं, कौन सा म्यूजिक आएगा, कौन सा कैरेक्टर कौन सी बात करेगा, कहाँ मुड़ेगा, कहाँ देखेगा, सब कुछ इस ही स्टोरी बोर्ड के अंदर लिखा जाता है। साइड पे तुम्हें एक कॉलम बना नजर आ रहा होगा जहां पर तुम नोट लिख सकते हो और एक साइड पे तुम ड्राइंग कर सकते हो। स्टोरी बोर्ड्स के ऊपर बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे पास बहुत ज़्यादा बड़ी टीम नहीं है। तुम एक अकेले बंदे हो, तुमने ही अपना Anime बनाना है, तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मेहनत मत करो। रफ स्केचेस बना सकते हो, रफ ड्राइंग कर सकते हो और तुम्हें बस स्टोरी बोर्ड्स कंप्लीट करने हैं। अपने दिमाग में ये रखो कि तुम बेसिकली अपने Anime क्रिएट करने से पहले एनिमेशन बनाने की प्रैक्टिस कर रहे हो। मैं प्रेफर करूंगा कि तुम इसे पेपर पे बनाओ, तुम चाहो तो डिजिटली क्रिएट भी कर सकते हो। अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि एक परफेक्ट स्टोरी बोर्ड किस तरह का दिखता है। इस वक्त तुम्हारी स्क्रीन के ऊपर जो स्टोरी बोर्ड शो हो रहे हैं ये ऑफिशियल जापानीज एनिमेशन स्टूडियोज़ के बनाए हुए कुछ स्टोरी बोर्ड्स हैं, जहाँ पर तुम लोग देख सकते हो कि इन्होंने किस तरह परफेक्टली सीन्स को ड्रॉ किया है। साइड पर इतने सारे नोट लिखे हैं, इतने सारे कॉलम्स बनाए हैं जहां पर ईच एंड एवरीथिंग अच्छी तरह से मेंशन किया गया है। अगर तुम्हारे पास पोटेंशियल है तो तुम इस तरह बना सकते हो। ड्राइंग इतनी अच्छी ना करो, बेशक रफ ट्रैक बना लो, रफ स्केचेस कर लो, लेकिन जो डिटेल्स हैं, जिस तरह इन्होंने कॉलम्स बना के टेक्स्ट बनाए हैं, हर जगह पर अलग अलग डिटेल्स को मेंशन किया है, लिखा है, इस तरह से हर डिटेल को तुमने अपने स्टोरी बोर्ड के अंदर लिखना है। आगे जाके इसी के ऊपर तुम्हारी पूरी की पूरी एनिमेशन डिपेंड कर रही होती है, तो इसके ऊपर तुम्हें थोड़ी सी मेहनत तो करनी होगी। स्टोरी बोर्ड के अंदर क्या क्या मेंशन किया जाता है? सबसे पहले स्टोरी बोर्ड के अंदर ये मेंशन किया जाता है कि कौन सा करेक्टर कहाँ पर मुड़ रहा है, कहाँ से हवा आ रही है, अगर हवा नहीं आ रही तो कैसा सिनेरियो है। बैकग्राउंड्स भी इसी के अंदर ड्रॉ किए जाते हैं। साथ ही अगर तुम चाहो तो ये भी लिख सकते हो कि कौन सा करेक्टर कौन सा डायलॉग बोल रहा है, उसका मूड कैसा है, वो किस तरह की पर्सनैलिटी का हामिल है, सब कुछ तुम इसी स्टोरी बोर्ड के अंदर लिखोगे। स्टोरी बोर्ड को इस तरह बनाना चाहिए कि अगर तुम उसे किसी दूसरे एनिमेटर को भी दे दो तो वो भी उस स्टोरी बोर्ड को पढ़ के अच्छी तरह एनिमेशन क्रिएट कर सके। स्टोरी बोर्ड्स के अंदर ही करेक्टर के पोजेस डिज़ाइन करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कौन सा करेक्टर किस साइड से किस तरह का दिखता है, जिस तरह मैंने इससे पहले बताया था कि करेक्टर डिज़ाइनिंग के अंदर हमें डिफरेंट पोजेस बनाने होते हैं, उससे कहीं ज़्यादा पोजेस तुम्हें अपने स्टोरी बोर्ड में अपने ईच एंड एवरी करेक्टर के बनाने होंगे। इस प्रैक्टिस का मकसद बेसिकली ये है कि जब तुम एनिमेशन बनाओ तो एक तो तुम्हारे पास ये story board as a reference मौजूद हो और दूसरा तुम्हें वो बनाने में काफ़ी मुश्किल ना हो, तुम इजीली अपनी एनिमेशन को क्रिएट कर सको, क्योंकि एनिमेशन के अंदर तुम्हें हर फ्रेम के अंदर अलग से ड्राइंग करनी पड़ेगी और एक सेकंड के अंदर कम अज़ कम 24 फ्रेम्स होते हैं। तो सोच लो कि तुम्हें कितने ज़्यादा फ्रेम्स बनाने होंगे। अगर तुम एक 24 मिनट की एपिसोड क्रिएट करते हो तो उसके अंदर कम अज़ कम 8000 फ्रेम्स ड्रॉ किए जाते हैं, जिनके अंदर अलग से बैकग्राउंड, अलग से कैरेक्टर, सब कुछ सेपरेटली ड्रॉ किया जाता है। साथ ही साथ उनके ऊपर जो वीएफएक्स लगते हैं वो भी अलग से ड्रॉ किए जाते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा टाइम टेकन काम है, काफ़ी ज़्यादा मेहनती काम है, लेकिन अगर तुम मेहनत करोगे तो डेफिनेटली अपने Anime क्रिएट कर सकते हो। अपनी स्टोरी को सामने रखते हुए तुमने अपने कैरेक्टर्स ड्रॉ कर लिए और उसके बाद उन कैरेक्टर्स को और अपनी स्टोरी को सामने रखते हुए अपनी तमाम स्टोरी को स्टोरी बोर्ड्स में कन्वर्ट कर लिया, जहां पर तुमने सारे सिनेरियो, कौन सा सीन कहां पर होना है, किस तरह होना है, सब कुछ मेंशन कर लिया। अब आगे पार्ट आता है मांगा क्रिएशन का। इसको अगर तुम चाहो तो स्किप कर सकते हो और अगर चाहो तो क्रिएट कर सकते हो। मैं रिकमेंड करूँगा कि क्रिएट करो, मैं खुद भी क्रिएट कर रहा हूँ। मांगा क्रिएट करने से फ़ायदा ये होता है कि तुम्हारी जो स्टोरी बोर्ड होते हैं वो बेसिकली काफ़ी ज़्यादा रफ होते हैं और उनके अंदर बार बार स्केचेस करे जाते हैं। जब तुम मांगा क्रिएट करोगे तो उसके अंदर तुम परफेक्ट स्केचिंग कर सकते हो, अच्छी तरह अपने कैरेक्टर्स को ड्रॉ कर सकते हो और तुम्हारे पास अपनी स्टोरी की एक हार्ड कॉपी भी आ जाएगी और तुम उसको चाहो तो पब्लिश भी कर सकते हो, जिसके बाद तुम्हारी जो मांगा है वो अगर पॉपुलर जाती है तो तुम्हारी एनिमेशन आने से पहले ही तुम्हारी स्टोरी के बारे में काफ़ी लोगों को पता चल जाएगा, जिससे उसके काफ़ी ज़्यादा फैंस बन जाएंगे। और आगे चलते चलते जब कभी तुम उसका Anime यानी एनिमेशन बनाओगे तो उसके ऑलरेडी काफ़ी फैंस मौजूद होंगे जो उसे प्रमोट करेंगे और तुम्हारा Anime आगे जाके सक्सेसफुल होने के ज़्यादा चांसेस होंगे। अब वीडियो के एंड में मैं तुम्हें एक छोटी सी टिप देना चाहता हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको एंगल्स ड्रॉ नहीं करने आते और बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिनको यही नहीं पता कि उनका करेक्टर दिखता कैसा है, उन्होंने किस तरह उसको ड्रॉ करना है। यहाँ पर मैं तुम्हें रिकमेंड करूँगा कि तुम किसी भी फ्री एआई वेबसाइट के ऊपर जा सकते हो जहाँ पर तुम टेक्स्ट टू इमेज क्रिएट कर सकते हो और वहाँ पर जाकर तुम अपने कैरेक्टर्स को ड्रॉ करवा सकते हो। इन तस्वीरों को तुम एज अ रेफरेंस रख के अपने कैरेक्टर्स खुद से ड्रॉ कर सकते हो। एक बात अपने माइंड में रखना कि कभी भी किसी भी चीज़ को कॉपी पेस्ट नहीं करना, कॉपी पेस्ट नहीं करना होता, सिर्फ रेफरेंस रखना होता है। रेफरेंस रख के तुम्हें अपनी चीज़ को ड्रॉ करना होता है, कुछ अपनी क्रिएट क्रिएशन करनी होती है, किसी भी चीज़ को कभी कॉपी पेस्ट नहीं करना होता। इनफैक्ट अगर तुम एआई की मदद से अपने कुछ कैरेक्टर्स भी ड्रॉ करवाते हो तो उन्हें भी एग्जैक्टली कॉपी नहीं करना, बल्कि अपना माइंड यूज़ करते हुए उसमें एडिटिंग करनी है, सिर्फ रेफरेंस के लिए, सिर्फ पोजेस के लिए उसको यूज़ करना है। इसी के साथ इस क्लास को एंड करते हैं। I hope so तुम्हें बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और अगली क्लास के अंदर हम लोग प्रैक्टिकल में आ जाएंगे, हम लोग देखेंगे किस सॉफ्टवेयर के अंदर हम एनिमेशन बना सकते हैं, मांगा बनानी है तो कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं। तो तब तक के लिए बाय बाय।